Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे दो चीजों के बारे में बात करूंगा। पहला networks and the second thing is location. ठीक है जी। So network and location, networks and second one is location. अब देखो ये दोनों चीजें होती क्या हैं। अब आप देख सकते हो यहाँ पे मैं गूगल सर्च एड अगर बना रहा हूं, नया सर्च एड, तो मेरे पास एक ऑप्शन आता है दैट इज नेटवर्क्स। अभी आप ये मत समझो, ये मत देखो कि ये आता कहां से है, ये मैं आपको बाद में समझाऊंगा जब हम एड बनाएंगे। बट अभी मैं आपको अगले कुछ लेसन्स में जो भी एक एक छोटी छोटी चीज है जो कि एड बनाते समय आती है उसको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा डिटेल में। तो नंबर वन चीज नेटवर्क्स। नेटवर्क्स का मतलब है आप अपनी एड कहां कहां दिखाना चाहते हो, राइट। अब देखो नेटवर्क्स के अंदर दो चीजें आ रही हैं, पहला सर्च नेटवर्क्स एंड दूसरा डिस्प्ले नेटवर्क। ठीक है जी, सर्च नेटवर्क एंड दूसरा डिस्प्ले नेटवर्क्स। अब अगर यहां पे ध्यान से देखो तो एक चीज है, इंक्लूड गूगल सर्च पार्टनर्स। ठीक है, जब आप सर्च नेटवर्क बात करते हो तो सर्च नेटवर्क का मतलब है आप अपनी एड कहां दिखाते हो, आप अपनी एड दिखाना चाहते हो गूगल की वो वो प्रॉपर्टीज जहां पे सर्च किया जा सकता है। जैसे कहां कहां सर्च हो सकता है, गूगल सर्च पे जाके, गूगल डॉट कॉम पे जाके सर्च करो, राइट। देन गूगल मैप्स पे आप सर्च कर सकते हो, गूगल प्ले स्टोर पे सर्च कर सकते हो। ठीक है, तो जहां जहां गूगल की प्रॉपर्टीज हैं, जहां जहां आप सर्च कर सकते हो वहां वहां ये ऐड आएंगे, उसे हम कहते हैं सर्च नेटवर्क। और दूसरा क्या है, डिस्प्ले नेटवर्क। डिस्प्ले नेटवर्क का मतलब है आप किसी भी वेबसाइट पे जाते हो, वहां जो भी ऐड दिख रही है वो किस चीज का पार्ट है, डिस्प्ले नेटवर्क का। अब देखो होता क्या है, गूगल काम कैसे करता है, आप में से ज्यादातर लोगों को आइडिया होगा इस चीज का। गूगल का एक platform है एडसेंस, राइट। अब एडसेंस क्या करता है, देखो अब सपोज करो मैं एक एडवर्टाइजर हूं, ठीक है, और मुझे अपनी एड दिखानी है इंटरनेट पे, तो मेरे पास क्या ऑप्शन है, मैं जो भी वेबसाइट ओनर है उससे जाके बात करूं और मैं उसके साथ डील नेगोशिएट करूं और एड दिखाऊं। बट मैं कितने वेबसाइट ओनर से बात करूंगा, है ना, ये स्केलेबल नहीं है, ऐसे बड़ी दिक्कत होगी मुझे। तो इस प्रॉब्लम को गूगल ने समझा और गूगल ने एक platform बनाया जिसका नाम है एडसेंस।
अब google क्या कहता है कि देखो भैया आपके पास वेबसाइट है, आप वेबसाइट से पैसे कमाना चाहते हो। एडवर्टाइजर को कहता है भैया देखो आप अपनी प्रोडक्ट या सर्विस लोगों तक पहुंचाना चाहते हो, ठीक है। तो google ने क्या कहा, google ने ओनर को कहा कि आप आके मेरी वेबसाइट पे रजिस्टर करो और जैसे ही आप मेरी वेबसाइट पे रजिस्टर करोगे मैं आपकी वेबसाइट पे ads दिखाने लगूंगा और इस ads का कुछ परसेंटेज आप रख लेना और कुछ मुझे दे देना, क्योंकि भैया मेरे को बड़ी मेहनत करनी पड़ रही है ये platform platform बना के। सिंपल ये कहानी हो गई। दूसरा google ने क्या कहा एडवर्टाइजर, क्योंकि भैया देखो तुम, मेरा एक और platform है एडवर्ड्स, तुम एडवर्ड्स पे आना और आके एड बनाना और एड बना के जितने लोग हैं जिन्होंने मेरे platform पे रजिस्टर किया हुआ है उनकी वेबसाइट पे तुम्हारी एड मैं दिखा दूंगा। Again based on interest and all other demographics and all other good things. तो ये सिंपल फंडा है google के ads का। अब पहला ऑप्शन देता है Google सर्च नेटवर्क और दूसरा ऑप्शन देता है Google डिस्प्ले नेटवर्क। अब सर्च नेटवर्क के अंदर google ने एक टिक दिया हुआ है इंक्लूड Google सर्च पार्टनर। अभी Google सर्च पार्टनर क्या है? अभी Google सर्च पार्टनर वो लोग हैं जो कि google का कस्टम सर्च इंजन यूज करते हैं। क्या करते हैं? Google का कस्टम सर्च इंजन यूज करके जो कि अपनी वेबसाइट पे रिजल्ट दिखाते हैं, वो हैं google के सर्च पार्टनर। अगर आप एक एग्जांपल देखना, इस टाइम पे कुछ साढ़े पांच से छह लाख से ज्यादा वेबसाइट हैं जो google के कस्टम सर्च इंजन के थ्रू एड दिखाती हैं, अपनी सर्चेस दिखाती हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी देखो यहां मैं एक वेबसाइट पे हूं जिसका नाम है गार्डियन। अब यहां अगर मैं गार्डियन पे जाके सर्च मारूं, देखो यहाँ पे कोई सर्च का ऑप्शन है, ये रहा सर्च। तो मैं सर्च पे आता हूं और मैं यहां पे लिखता हूं, क्या लिखें, एमबीए कोचिंग, ठीक है। मैं यहां आके सर्च मारता हूं एमबीए कोचिंग, तो अब ये देखो ऊपर एड आ रही है, ये देखो एड आ रही है। ये एड कौन सी है? ये एड है सर्च पार्टनर। ये क्यों आ रही है एड? क्योंकि द गार्डियन क्या यूज कर रहा है, google का कस्टम सर्च इंजन यूज कर रहा है रिजल्ट दिखाने के लिए। गार्डियन क्या है? google का सर्च पार्टनर। तो अब google आपसे पूछ रहा है कि भैया क्या आप सर्च पार्टनर पे एड दिखाना चाहते हो या नहीं दिखाना चाहते? देखो पर्सनली मैं सर्च पार्टनर पे कभी भी एड नहीं दिखाता हूं।
क्यों क्यों नहीं दिखाता हूं? क्योंकि जितना भी मैंने देखा है, जितने भी मैंने कैंपेन्स रन किए हैं, उसमें सर्च पार्टनर से उतने अच्छे रिजल्ट नहीं आए जितना गूगल सर्च से आते हैं। तो मैं सर्च पार्टनर को कभी भी इंक्लूड नहीं करता। अगर आपको सर्च पार्टनर को इंक्लूड करना है तो आई सजेस्ट कि आप एक काम करो, आप दो कैंपेन बनाओ, एक कैंपेन में सर्च पार्टनर इंक्लूड करो, एक कैंपेन में सर्च पार्टनर इंक्लूड मत करो, और देन आप रिजल्ट्स को कंपेयर कर लो। या फिर अगर बजट की दिक्कत है तो एक ही कैंपेन बनाओ और उसी में सर्च पार्टनर रखो और देन वो देख लो आप कि सर्च पार्टनर से कितने अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं और गूगल की प्रॉपर्टी से कितने अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। ठीक है, तो आप ये काम कर सकते हो। दूसरी चीज गूगल कह रहा है क्या भाई डिस्प्ले नेटवर्क पे ऐड दिखानी है, क्या वेबसाइट्स के ऊपर ऐड दिखानी है, क्या वीडियोस के ऊपर ऐड दिखानी है, क्या एप्स के ऊपर ऐड दिखानी है आपको? तो हम कहेंगे नहीं दिखानी भैया। क्यों नहीं दिखानी? क्योंकि मैं बता बना रहा हूं सर्च एड। अगर मैं डिस्प्ले एड बनाऊंगा तब मैं वेबसाइट्स पे ऐड दिखाऊंगा, तब मैं एप्स पे ऐड दिखाऊंगा। अगर मैं सर्च एड बना रहा हूं तो भैया मैं डिस्प्ले पे ऐड क्यों दिखाऊं? ठीक है, तो मेक श्योर कि ये दोनों ऑप्शन अनचेक्ड हैं जब भी आप ऐड बना रहे हो। अगर आप सर्च नेटवर्क, सर्च पार्टनर को टेस्ट करना चाहते हो तो मैंने आपको अभी बताया कि कैसे आप सर्च पार्टनर को टेस्ट कर सकते हो, राइट। तो आई होप कि नेटवर्क क्या होता है ये आपको अब क्लियर है। ठीक है, तो क्या था सर्च पार्टनर? सर्च पार्टनर वो वेबसाइट्स हैं जो कि गूगल का कस्टम सर्च इंजन यूज करके ऐड दिखा रही हैं। बहुत ही सिंपल। अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो देखो यहां पे एक ऑप्शन आता है लोकेशंस। लोकेशंस कि भैया ऐड कहां दिखाना चाहते हो। पहला ऑप्शन क्या है? ऑल कंट्रीज, भैया पूरी दुनिया में ऐड दिखाना चाहता हूं। दूसरा क्या है? मैं इंडिया के अंदर ऐड दिखाना चाहता हूं। या तीसरा देखो यहाँ पे एक ऑप्शन है एंटर location टू टारगेट, आप दिल्ली में ऐड दिखाना चाहते हो तो ये दिल्ली में ऐड दिखा दो, इसे हटाओ, यहाँ पे लिखो दिल्ली और टारगेट आ रहा है तो दिखा दो टारगेट दिल्ली, अब दिल्ली में ऐड दिखेगी। ठीक है, एडवांस सर्च पे जाओ और अब चाहो तो सपोज मैं ऐड दिखाना चाहता हूं तिलक नगर में, राइट, तो इसको लिया मैंने रेडियस और यहां पे मैंने किया तिलक नगर, ये रहा ना तिलक नगर, तो ये ले लिया मैंने तिलक नगर। अब मेरी ऐड कहां दिखेगी? तिलक नगर में दिखेगी। बहुत ही सिंपल। ठीक है, अब वापस मैं क्या कर सकता हूं, तिलक नगर, और यहां से मैं रेडियस चेंज कर सकता हूं, कितना दिखाना चाहता हूं। सपोज मैं 10 किलोमीटर में ऐड दिखाना चाहता हूं तिलक नगर में, तो यहां से लिया तिलक नगर और यहां से किया टारगेट।
ठीक है, आप देखो पिन मोड है, आप पिन के थ्रू भी दिखा सकते हो, राइट। तो सपोज आपको दिखाना है double one double zero one eight, ये रहा, ये ले लो, double one double zero one eight दिखा दो एड, राइट। पिन कोड से दिखा दो। तो जैसे भी एड दिखाना चाहते हो आप वैसे location चूज करके एड दिखा सकते हो। ठीक है जी, बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल है। बट जब आप location सेलेक्ट करोगे, location ऑप्शन में जाके, तो देखो Google आपको तीन ऑप्शन देगा। क्या ऑप्शन देगा? तीन ऑप्शंस। ये तो आप समझ गए ना ऊपर वाला कैसे करना है, ऑल कंट्री, सारी कंट्रीज इंडिया में, बस इंडिया, या एंटर कोई और location, अपनी पिन कोड या जैसे भी दिखाना चाहते हो, से तिलक नगर में दिखाना है या जो भी आपको पिन कोड डालना है, double one double zero four five, तो पिन कोड डाल दो और यहां से टारगेट कर दो। फिर इसी location के अंदर आपकी एड दिखेगी लोगों को, कोई टेंशन की बात नहीं। अब तीन ऑप्शन देता है Google आपको। पहला, सपोज करो मैंने location लिया यहां पे दिल्ली, मैंने लिया दिल्ली, ये location ले लिया मैंने। अब नीचे देखो Google मेरे को तीन ऑप्शन दे रहा है। पहला क्या दे रहा है? पीपल इन और who show interest in your targeted location. ध्यान से समझना, पहला क्या था? पीपल इन और who show interest in your targeted location. ठीक है, अब सपोज करो ये है कोई, और ये कहां रहता है बंदा? दिल्ली में। आपका कीवर्ड क्या है? एमबीए कोचिंग। आपका कीवर्ड है एमबीए कोचिंग, और ये बंदा कहां है? दिल्ली में। और इसने सर्च क्या मारा? MBA coaching. बताओ क्या आपकी ऐड दिखेगी? बिल्कुल दिखेगी। क्यों दिखेगी? इस बंदे ने आपका कीवर्ड सर्च मारा है और ये बंदा कहां है? पीपल इन, तो ये दिल्ली में ही है ना भाई, तो आपकी ऐड दिखेगी। दूसरा एग्जांपल, सपोज करो ये बंदा है मुंबई में, ये कहां है बंदा? मुंबई में, बट ये सर्च मारता है, सपोज करो एमबीए कोचिंग इन दिल्ली, क्या मारता है search? MBA coaching in Delhi. बताओ क्या ऐड दिखेगी? हाँ दिखेगी। क्यों दिखेगी? ये कहां आता है? Who show interest in your targeted location.
ये दिल्ली में तो नहीं है, बट दिल्ली में इसने क्या दिखाया है, इंटरेस्ट। कैसे दिखाया इंटरेस्ट? इसने सर्च क्या मारा है, people who show interest in your location. ठीक है, बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा आसान। दूसरा क्या है ऑप्शन, पीपल इन और regularly in your targeted location. ये ले लोगे तो क्या होगा, उसी बंदे को ऐड दिखेगी जो आपकी location में, मतलब जो दिल्ली में है, या तो हमेशा रहता है या रेगुलरली दिल्ली के आस, दिल्ली में रहता है। ठीक है, तीसरा option, people searching for your targeted location, मतलब बंदे तो कहीं भी हो बट वो सर्च क्या कर रहे हो, आपकी टारगेटेड location. मतलब जब अभी एग्जांपल देखा था ना, चाहे वो कोई मुंबई में हो बट वो सर्च क्या मार रहा है, एमबीए कोचिंग इन दिल्ली, तभी भी ऐड दिख जाएगी। ठीक है, बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल, राइट। तो ये सिंपल क्या था, location टार-, टारगेटिंग, मतलब जिस प्लेस को आप टारगेट कर रहे हो ये उसके लिए। सपोज करो मैं क्या कर रहा हूं, मैं दिखा रहा हूं ऐड पूरी इंडिया में, बट मैं दिल्ली को एक्सक्लूड कर देता हूं। दिल्ली लिखा, एक्सक्लूड, ऐड तो पूरी इंडिया में दिख रही है बट दिल्ली को मैंने एक्सक्लूड कर दिया। उससे पहले अब आपको ऑप्शन क्या लेना है, यहाँ पे टारगेट में आपको लेना क्या है, देखो अब यहाँ पे डिपेंड करता है कि आपका नेचर ऑफ बिजनेस कैसा है। अगर कोई ऐसा बंदा है जो आउट ऑफ दिल्ली से भी अगर सर्च मारे और आप उसको भी सर्विस दे सकते हो तो आप पहला ऑप्शन सेलेक्ट करोगे। या अगर आपका कोई लोकल बिजनेस है या डॉक्टर वगैरह हो आप, और आप 10 या 15 किलोमीटर के रेडियस में ही सर्विस दे सकते हो और कस्टमर को आपसे पर्सनली विजिट करना पड़ेगा आपके पास, तो आप रख लो people in your targeted location. ठीक है, ये तो टारगेट की बात होगी। दूसरी चीज एक्सक्लूड। अब जैसे मैं अपनी ऐड कहां दिखा रहा हूं, इंडिया में, बट मैंने एक्सक्लूड क्या कर दिया, दिल्ली, दिल्ली को एक्सक्लूड कर दिया मैंने, राइट। तो अब होगा क्या, अब ये होगा, अब मेरे पास दो ऑप्शन फिर आ गए कि भैया किसे एक्सक्लूड करना चाहते हो। पहला पीपल इन और who show interest in your excluded location. Suppose मैंने एक्सक्लूड क्या किया है, दिल्ली, तो ये कह रहा है किसे एक्सक्लूड करना है, पहला पीपल इन, या तो वो बंदा दिल्ली में हो या वो आपके location में इंटरेस्ट दिखाए। मतलब सपोज करो कोई मुंबई में है बट वो सर्च क्या मारता है, एमबीए कोचिंग इन दिल्ली, तो क्या कह रहा है, क्या मैं इसे एक्सक्लूड कर दूं, तो पहला ऑप्शन बिल्कुल।
तो कौन एक्सक्लूड होगा? या तो वो दिल्ली में हो या दिल्ली से बाहर हो और इंटरेस्ट कहां दिखा रहा हो, दिल्ली में, तो वो एक्सक्लूड हो जाएगा। क्यों एक्सक्लूड हो जाएगा? क्योंकि मैंने दिल्ली को ऐड कर दिया है एज एन एक्सक्लूजन। दूसरा option, people in your excluded location, कि जो भी बंदा आपके एक्सक्लूडेड location के अंदर हो वही एक्सक्लूड हो, तो उसे बस एक्सक्लूड कर सकते, राइट। तो ये है दूसरा ऑप्शन। तो ये दो ऑप्शन है लैंग्वेजेस के, यहां पे आपको पहला वाला ऑप्शन ही लेना है, राइट। तो ये बहुत ही सिंपल location का सेटिंग्स था जो कि आपने समझा, और उसके पहले आपने समझा आज नेटवर्क्स के बारे में, ठीक है जी। So thank you so much for watching this lesson.